नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है ऑनलाइन study in mobile में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं दक्षिण शैली के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दक्षिण शैली। दोस्तों मैं बता दूं आपको, आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की भी प्रेस करें ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। लाइक ज़रूर करें दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं। दक्षिण शैली। दक्षिण शैली दसवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में इसका विकास हुआ था और इसी के नाम पर इसे दक्षिण शैली नाम रखा गया। और चौदहवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में दो महत्वपूर्ण राज्यों का उदय हुआ था। एक था विजयनगर, दूसरा था बहमनी साम्राज्य। दोनों ही राज्य कला व इतिहास की दृष्टि से महत्वपूर्ण थे। विजयनगर की स्थापना 1336 में हरिहर व बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। विजयनगर की स्थापना 1336 में दो भाइयों ने की मिलकर की थी। किसने? हरिहर व बुक्का नामक दो भाई थे इन्होंने। बहमनी साम्राज्य की स्थापना 1342 ईस्वी में हुई थी और यहाँ के शासक निरंतर कला को संरक्षण देते रहे। आगे चलकर बहमनी साम्राज्य सन चौदह सौ इक्यानवे से लेकर 1510 के मध्य पांच भागों में विभाजित हो गया था और ये पांच भागों में विभाजित हो गया। इनके नाम बताता हूँ आपको इस प्रकार है, जो दक्षिण शैली के प्रमुख केंद्र भी माने जाते हैं। अहमदनगर है, जिन जहाँ के शासक थे निजाम शाह, बीजापुर के थे आदिल शाह और गोलकुंडा के थे कुतुब शाह और बिदार के थे बिंद शाह और बिरार के थे इमाद शाह। अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, बीदर और बिरार, ये पांच भागों में विभाजित हो गया था बहमनी साम्राज्य चौदह सौ इक्यानवे से पंद्रह सौ दस ईस्वी के मध्य और ये पांचों दक्षिण शैली के प्रमुख केंद्र माने जाते हैं। दक्षिण शैली में मुख्यतः ईरानी व अरबी कला का प्रभाव दृष्टिगोचर होता है। तो दोस्तों यहाँ से इस तरीके का क्वेश्चन बनेगा कि दक्षिण शैली पर किन कला शैलियों का प्रभाव था? ईरानी व अरबी कला का प्रभाव था। बहमनी राज्य धर्मांध राज्य था, इसलिए वो कभी भी विजयनगर की कला को नहीं अपना पाए। बहमनी राज्य है, यहाँ पर जो शासक राजा थे वो धर्मांध राज्य था, इसलिए कहा जाता है कि वो धर्म में अंधे, अपने धर्म को मानने वाले थे और दूसरे धर्म को स्वीकार नहीं करते थे, इसलिए वो विजयनगर की जो कला है उसको स्वयं नहीं अपना पाए जो बहमनी राज्य के लोग थे। सोने चांदी का सर्वाधिक प्रयोग हुआ था दक्षिण शैली में। दोस्तों दक्षिण शैली का प्रमुख चित्र है जलधारा में हाथी। दक्षिण शैली का प्रमुख चित्र कौन सा है? जलधारा में हाथी। और सोने चांदी का प्रयोग सर्वाधिक किस शैली में हुआ ऐसा पूछा जाए तो किसमें? दक्षिण शैली में।
अब बात करते हैं दक्षिण शैली के प्रमुख केंद्रों के बारे में। बीजापुर बीजापुर की स्थापना आदिल शाह ने की थी। आदिल शाह प्रथम की इतिहास प्रसिद्ध पत्नी चांद बीबी जो विदुषी व चित्रकर्मी भी थी। बीजापुर राज्य की लिखी गई पुस्तक है नुजूम उल उलूम, जो खगोल विद्या पर आधारित है। बीजापुर राज्य की लिखी गई पुस्तक कौन सी है? नुजूम अल उलूम, जो किस पर आधारित है? खगोलीय विद्या पर आधारित थी। इस पुस्तक में चित्रों की संख्या आठ सौ छिहत्तर है और वर्तमान में यह चेस्टर बेरी संग्रहालय में स्थित है। यह पुस्तक 1570 में चांद सुल्ताना के द्वारा रचना की गई थी इस पुस्तक की। अली आदिल शाह द्वितीय इनके शासनकाल में बीजापुर कला की सर्वाधिक उन्नति हुई और ये स्वयं लेखक व कवि भी थे। बीजापुर कला की सर्वाधिक उन्नति किसके शासनकाल में हुई थी? आदिल शाह द्वितीय के शासनकाल में, और ये स्वयं लेखक व कवि भी थे। इब्राहिम आदिल शाह को उस वक्त की जगत गुरु की उपाधि प्राप्त थी। आदिल शाह ने नौरजपुर की स्थापना की और नौरजपुर के कवि थे कवि जौहरी, जिनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है किताबें नौरस। दोस्तों, किताबें नौरस पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई? कवि जौहरी के द्वारा। और वो कहाँ के कवि थे? नौरजपुर के। नौरजपुर की स्थापना किसने की? आदिल शाह ने। बीजापुर में रहने वाला मुगल चित्रकार है फारूक बेग। फारूक बेग एकमात्र ऐसा चित्रकार था जो मुगल शैली में भी कार्य कर चुका था और दक्षिण शैली में भी इसने कार्य किया था। फारूक बेग। बीजापुर शैली में प्रमुख चित्र हैं सघन वन में स्त्री, हाथियों की लड़ाई, चांद बीबी पोलो खेलते हुए। दोस्तों, ये जो चांद बीबी पोलो खेलते हुए चित्र है ये आपको कहीं पुस्तकों में गोलकुंडा में देखने को मिलेगा। जो एनसीईआरटी की बुक है वो इन्हें चांद बीबी पोलो खेलते हुए चित्र है इसे गोलकुंडा में मानती है और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है वो इस चित्र को बीजापुर शैली के अंदर बताती है। तो दोस्तों दोनों ही सही है, पर मेरे मायने में ये जो एनसीईआरटी वाला है ये नब्बे परसेंट सही माना जाएगा, एनसीईआरटी में जो गोलकुंडा में बता रखा है। बीजापुर में रागमाला का चित्रांकन हुआ था, वो बड़ौदा संग्रहालय में स्थित है। बीजापुर में चित्रकला के साथ साथ स्थापत्य कला के भी उदाहरण हमें देखने को मिलते हैं, गोल गुंबद, इब्राहिम रोजा व जामा मस्जिद आदि। दक्षिण शैली का दूसरा प्रमुख केंद्र है अहमदनगर। विजयनगर को हराने में अहमदनगर के शासक हुसैन निजाम शाह का योगदान था। 1565 में इनकी मृत्यु होने के बाद इनके अल्पवयस्क पुत्र जो अहमदनगर का शासक बनाया गया और मुर्तजा की संरक्षण में संरक्षिका के तौर पर गोलकुंडा वाली बेगम अहमदनगर का राजकार्य संभाल रही थी। गोलकुंडा की जो बेगम थी वो अहमदनगर का राजपाट संभाल रही थी मुर्तजा की संरक्षिका के तौर पर। मुर्तजा ने तारीफ ए हुसैन शाही ग्रंथ युद्ध से संबंधित चित्रित किया था, इसमें 21 चित्र बने हुए हैं। दोस्तों अहमदनगर का ग्रंथ कौन सा है? तारीफ ए हुसैन शाही किसके द्वारा रचित है? मुर्तजा के द्वारा युद्ध से संबंधित इसमें विवरण दिया गया है और इसमें कुल 21 चित्र बने हुए हैं।
अब बात करते हैं दक्षिण शैली का तीसरा प्रमुख केंद्र है गोलकुंडा। इब्राहिम कुतुब शाह ने गोलकुंडा की स्थापना की। विजयनगर के पतन के बाद सर्वाधिक फायदा गोलकुंडा को हुआ था। यहाँ शिल्पी, जुल्हा कलाकार व स्वर्णकार गोलकुंडा में कार्य करते थे। गोलकुंडा का प्रसिद्ध चित्र है नारी और मैना, जिसकी पृष्ठभूमि सुनहरी दर्शाई गई है और यह चेस्टर बेरी संग्रहालय डबलिन में स्थित है। गोलकुंडा में सर्वाधिक मयूर पक्षी का चित्रांकन हुआ है। जो दक्षिण शैली का प्रमुख स्थल है गोलकुंडा, यहाँ पे किस पक्षी का सर्वाधिक चित्रांकन हुआ? मयूर पक्षी का। और गोलकुंडा का प्रसिद्ध चित्र है नारी और मैना, और इसकी पृष्ठभूमि कैसी है दोस्तों? सुनहरी। और ये वर्तमान में कहाँ पर है? चेस्टर बेरी संग्रहालय डबलिन में स्थित है। मोहम्मद शाह के शासनकाल में अनेक दरबारी दृश्य बने थे। इनके रंगों में मुगलिया प्रभाव दृष्टिगोचर होता है। 1610 से 1620 ईस्वी के मध्य के काल में गोलकुंडा में दीवाने हाफिज नामक पुस्तक चित्रित हुई थी। गोलकुंडा में दीवाने हाफिज नामक पुस्तक चित्रित हुई है 1610 से लेकर 1620 ईस्वी के मध्य। गोलकुंडा में नृत्यांगनाएं व पासवानों आदि नारियों के स्वर्ण आभूषण धारण किए हुए चित्र मिलते हैं। 1590 में बने पांच नृत्यांगनाओं के चित्र म्यूजियम संग्रहालय लंदन में स्थित है। यह चित्र गोलकुंडा के प्रारंभिक चित्र माने जाते हैं। मछलीपट्टनम गोलकुंडा शैली का प्रसिद्ध बंदरगाह है। दोस्तों, गोलकुंडा का मछलीपट्टनम स्थान है वो प्रसिद्ध बंदरगाह के रूप में जाना जाता है। और गोलकुंडा का प्रमुख चित्र है चांद बीबी पोलो खेलते हैं। दोस्तों, ये एनसीईआरटी के तहत माना गया है और इसे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा मैंने पहले आपको बताया था, वो कौन में था? बीजापुर में। और गोलकुंडा व हीरों की ख्याति के लिए प्रसिद्ध हैं। दक्षिण शैली के प्रमुख चित्रकार रहीम और मीर हाशिम। दोस्तों, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है और पूछे जाने की संभावना भी बनती है कि दक्षिण शैली के प्रमुख चित्रकार कौन है? रहीम और मीर हाशिम, ये दो दक्षिण शैली के प्रमुख चित्रकार हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी दक्षिण शैली, कंप्लीट हो चुकी है। आप में से ही दोस्तों ने कमेंट किए थे कि सर दक्षिण शैली पर वीडियो बनाइए, तो मैंने आपके लिए दक्षिण शैली पर वीडियो बनाया है। अगर अच्छा लगा उनको सभी को, आप सभी को अच्छा लगता है वीडियो तो प्लीज़ लाइक करो, कमेंट करो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो। और आगे कमेंट करके बता दीजिए मुझे किस पर वीडियो चाहिए आपको, उसके लिए मैं आपको वीडियो लेकर आता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।